तो ये कूलम्ब भाई के मन में क्या ख्याल आया कि ये फॉर्मूला बना दिए, तो ये एक टॉर्सन बैलेंस, टॉर्सन बैलेंस यहाँ पे लिया इन्होंने और इस पे दो स्फीयर, स्मॉल स्फीयर लगा दिया और इसके ऊपर दे दिया charge, और वो ये बाजू में अलग-अलग charge लेकर आए, कभी 1 कूलम, 2 कूलम, 5 कूलम, कभी-कभी दूरी इन दोनों के बीच चेंज किए, कभी क्लोज लाए, कभी दूर ले गए, पास दूर पास दूर ऐसे किए। तो कुल मिला के ये कूलम्ब भाई साहब ने क्या किया, इस स्प्रिंग बैलेंस को रखा यहाँ और एक charge को लाकर यहाँ इसके पास दूर लाए, फिर अमाउंट चेंज किए charge का, कम या ज़्यादा किए, और ऑब्जर्व किए कि आखिर इन दोनों के बीच लगने वाला फोर्स कितना है। अब इसको charge को लाने से रिपेल करेगा तो ये ट्विस्ट ऐसे प्रोवाइड करेगा, इसमें से टर्न करेगा ये, और ये जिस कंटेनर में रखा हुआ है उस कंटेनर में स्केलिंग किया हुआ है ऐसे ऐसे कि ये कितना सेंटीमीटर ऐसे ऐसे घुमा यहाँ से। उससे ये अंदाज़ा लगाए कि ये जो फोर्स लग रहा था दो charge पार्टिकल के बीच, वो दोनों के charge के प्रोपोर्शनल था। अगर हम इस charge को डबल कर दिए तो फोर्स भी दुगना लग जा रहा था। फिर ये ऑब्जर्व किया कि दूरी के स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल था। अगर इन दोनों के बीच ज़्यादा डिस्टेंस कर दें तो ये फोर्स कमज़ोर हो जा रहा था, पहले से कम फोर्स लग रहा था। और ये तीसरा जिस जो कि नहीं दिया हुआ है बुक में, वो तीसरा वाला ये है कि इस charge का इफेक्ट, ये charge में जितना भी पावर होगा अपना फील्ड वो इधर भी बनाया होगा, इधर भी, उधर भी जनरेट किया होगा, तो इसका इफेक्ट उसके तरफ कितना गया होगा। तो ये सॉलिड एंगल यहाँ पे 4 पाई एंगल बनाता है, राइट, क्योंकि 3 डायमेंशन में ऐसे, 3 डायमेंशन में भेज रहा है ऐसे, नीचे भी, उधर भी, इधर भी ऐसे। तो इसका कि-, उस डायरेक्शन में कितना इफेक्ट जा रहा है, तो पर यूनिट सॉलिड एंगल लिखेंगे। तो इसका पूरा इफेक्ट 4 पाई इफेक्ट के चलते अगर यहाँ पे कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड ई है तो 1 एंगल बनाने में, 1 सॉलिड एंगल बनाने में ई अपॉन 4 पाई होगा, यानी कि 4 पाई डिवाइडेड बाई आ जा रहा है। तो 4 पाई के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है ये लगने वाला फोर्स, 4 पाई के क्या हो गया, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, ये सॉलिड एंगल वाले concept से आया है 4 पाई। फिर इन तीनों को कंबाइन किए ये, तो फोर्स का वैल्यू हो गया 1 बाई फोर पाई Q one Q two और ये आर स्क्वायर, इतना हो गया। अब ये भाई साहब यहाँ कहाँ से आ गए, एप्सिलॉन not. अब इन दोनों के बीच मीडियम पे भी डिपेंड करेगा कि आप इसके बीच में free स्पेस रखे हैं, वैक्यूम रखे हैं, कि पानी इसमें रखा हुआ है, कि लकड़ी का टुकड़ा रखा हुआ है, या दही रखा हुआ है, यहाँ इन दोनों के बीच में कौन सा मटेरियल रखा हुआ है उस पर भी तो डिपेंड करेगा। जैसे दो मैग्नेट है और खाली जगह है हवा में तो ज़्यादा अट्रैक्ट कर लेगा साउथ नॉर्थ पोल, अगर एक मैग्नेट का साउथ एक दूसरे का और दूसरे का नॉर्थ है तो, लेकिन बीच में अगर कागज का टुकड़ा रख देंगे या अपना नोटबुक रख देंगे तो अट्रैक्शन कम हो जाएगा उन दोनों के बीच, राइट। वैसे ही ये मीडियम क्या है इन दोनों के बीच, उस पर डिपेंडेंसी को रिप्रेजेंट करने के लिए एप्सिलॉन यहाँ पे दिया गया। अब एप्सिलॉन नॉट को बोलते हैं एब्सोल्यूट परमिटिविटी ऑफ मीडियम, किसी भी मीडियम का परमिटिविटी ये है, राइट। ये सब समझ गए। ये सॉलिड एंगल तो पहले ही मैंने समझा रखा है, ये क्या है। तो इस तरह से Coulomb's Law का फॉर्मूला आ गया, F equal to one by four pi epsilon Q one Q two by R square. अगर ये free स्पेस है, इसके बीच में कोई मीडियम नहीं है, हवा है या वैक्यूम की क्रिएट किए हुए है किसी ने, तो उसके जगह पर ये एप्सिलॉन के जगह पर एप्सिलॉन नॉट यानी यहाँ जीरो एक लग जाता है। तो एप्सिलॉन के जगह पर यहाँ पे क्या लिख देंगे, एप्सिलॉन नॉट, तो वो free स्पेस में दो charge के बीच लगने वाले फोर्स को रिप्रेजेंट करेगा। ठीक है सर, ये तो समझ में आ गया। अब ये क्या इधर है देखिए, अगर एयर या वैक्यूम में रखा हुआ है दो charge पार्टिकल, तो उसके लिए फॉर्मूला क्या लिखना है मुझे, one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square. ये एप्सिलॉन नॉट लिखे एयर के लिए, एयर में कितना डिपेंडेंसी था, प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट एप्सिलॉन नॉट उसके जगह पर लिखे। और मीडियम अगर कोई है, हवा के जगह पर या free स्पेस के जगह पर कुछ और रखा हुआ है, तो one by four pi epsilon लिखना है मुझे एप्सिलॉन नॉट के जगह पर, और Q one Q two by R square उस मीडियम की ये एब्सोल्यूट परमिटिविटी है उस मीडियम की। दोनों को मैं जब डिवाइड किया, फोर पाई ने फोर पाई को तबाह कर दिया, क्यू वन ने क्यू वन को तबाह कर दिया और आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कट गया। फोर्स एयर में और फोर्स मीडियम में उसका रेशियो आ गया, ये एप्सिलॉन ऊपर चला गया, एप्सिलॉन नॉट नीचे रहा, एप्सिलॉन बाई एप्सिलॉन नॉट। अब ये एप्सिलॉन और एप्सिलॉन नॉट का जो रेशियो होता है ना, उसको बोला जाता है डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट, उस मीडियम का डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट। यानी कि किसी मीडियम की एब्सोल्यूट परमिटिविटी क्या है, परमिट मतलब कितना इलेक्ट्रिसिटी पास होने दे रहा है, अलाउ कर रहा है, परमिटिविटी क्या है और वैक्यूम की परमिटिविटी क्या है, उसके रेशियो को ही बोला जाता है डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट। तो ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट? अगर इस डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट का वैल्यू 80 है, जो कि वाटर के लिए होता है, किसी का डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट अगर एट जीरो है 80, तो वो क्या बात बताएगा, ये एफ एम उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, फोर्स अगर कोई मीडियम रखा हुआ है दो charge पार्टिकल के बीच, तो, तो ये बताएगा डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट, ये बताएगा कि उस मीडियम में फोर्स डिवाइडेड बाई के आ जाएगा, डिवाइडेड बाई के, एयर वाले फोर्स से वन बाई के टाइम्स हो जाएगा, वन बाई के टाइम्स। यानी अगर मीडियम में, मीडियम में फोर्स 10 लग रहा है दो charge पार्टिकल के बीच, अगर मैं पानी रखा हुआ हूं तो उन दोनों के बीच 10 न्यूटन फोर्स लग रहा है, तो पानी को हटा दूंगा उन दोनों के बीच से तो फोर्स 10 गुना आठ अस्सी, एट्टी न्यूटन लगने लगेगा। तो डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट ये बताता है कि कितना गुना फोर्स बढ़ जाएगा अगर इस मीडियम को गायब करके और वैक्यूम क्रिएट कर दे दो charge पार्टिकल के बीच। तो ठीक है। अब dielectric constant epsilon by epsilon naught को के भी लिख सकते हैं और इसको एप्सिलॉन आर भी लिखा रहता है, दो नाम है। जैसे आपका भी दो नाम होगा, एक घर का नाम और एक स्कूल का नाम अलग होता है। तो इसका दो नाम है, एक एप्सिलॉन आर है रिलेटिव, इसको बोलते हैं रिलेटिव परमिटिविटी, और के भी उसी का नाम है, और के को क्या बोलते हैं, डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट। तो ये दोनों रिप्रेजेंटेशन है इसका डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का। और है क्या ये actually epsilon by epsilon naught है। अब ये रिलेटिव परमिटिविटी, जैसा नाम है कि परमिटिविटी माने परमिट करना, अलाउ करना, ये इसका उल्टा काम है, ये ब्लॉक करना इसका काम है। जिसका परमिटिविटी ज्यादा है वो फोर्स को, फोर्स के इफेक्ट को और कम कर देता है, जिसका परमिटिविटी ज्यादा है वो और ज्यादा परमिट नहीं करता है, वो उस फोर्स को और कम कर देता है। जैसे वाटर की परमिटिविटी 80 है, तो अगर दो charge पार्टिकल के बीच वैक्यूम है तो जितना फोर्स लग रहा था उन दोनों के बीच पानी रख देने से 80 गुना नहीं हो जाएगा, वन बाई अस्सी हो जाएगा। तो परमिटिविटी का मतलब समझ गए। जैसा नाम है कि परमिटिविटी माने परमिट करना, अलाउ करना, ये इसका उल्टा काम है, ये ब्लॉक करना इसका काम है। जिसका परमिटिविटी ज्यादा है वो फोर्स को, फोर्स के इफेक्ट को और कम कर देता है, जिसका परमिटिविटी ज्यादा है वो और ज्यादा परमिट नहीं करता है, वो उस फोर्स को और कम कर देता है। जैसे वाटर की परमिटिविटी 80 है, तो अगर दो charge पार्टिकल के बीच वैक्यूम है तो जितना फोर्स लग रहा था उन दोनों के बीच पानी रख देने से 80 गुना नहीं हो जाएगा, वन बाई अस्सी हो जाएगा। तो नाम का असर जरूरी नहीं है कि जैसा नाम हो वैसा ही उसका कर्म हो, क्योंकि आजकल तो दीपक नाम के लड़के भी दस-दस लड़कियों को एक साथ अंधेरे में रखते हैं।